दोस्तों javascript के इस फ्री कोर्स में आप सबका स्वागत है, जहां पर आज हम कवर करेंगे javascript का एक one of the important and most usable topic arithmetic operator. Basically आपको javascript में डिफरेंट टाइप्स के ऑपरेटर देखने को मिलते हैं, जैसे कि लॉजिकल ऑपरेटर, कंपैरिजन ऑपरेटर। उसी तरीके से एक ये सीरीज भी है जो कि है arithmetic operator के, और इनका यूज आपके लिए बहुत ही सिंपल है। मतलब अभी तक मैं बात करूँ इन ऑपरेटर्स का, तो इन ऑपरेटर्स का यूज आप देख चुके होंगे, लेकिन आज के इस वीडियो में हम प्रैक्टिकली इन्हीं टॉपिक्स पे बात करने वाले हैं और साथ ही इनसे रिलेटेड एक छोटा सा प्रैक्टिस, रिवीजन या फिर एक प्रैक्टिकल देखने वाले हैं। फॉर अ डेमो आप यहाँ पे भी देख सकते हो कि हमने यहाँ पे एक प्रोग्राम बनाया हुआ है जिसमें क्या है, हमने बोला है दो वैल्यू डालने के लिए। सपोज मैंने डाला यहाँ पे पहली वैल्यू है फाइव हंड्रेड, सेकंड वैल्यू डाल दी मैंने यहाँ पे हंड्रेड, और यहाँ पे मेरे पास टर्म क्या है, एक टर्म है मेरे पास एडिशन का, तो मैं एडिशन पे क्लिक करता हूँ तो फाइव हंड्रेड वन हंड्रेड हो गया सिक्स हंड्रेड, सब्ट्रैक्ट पे क्लिक करता हूँ तो five hundred minus hundred four hundred, multiply किया तो five hundred into hundred fifty thousand, divide किया तो ये आ गया, रिमाइंडर किया तो ये आ गया। तो ये सारी चीजें क्या है और कैसे वर्क कर रही है, सब कुछ सिर्फ इस एक वीडियो में ही हम सीखने वाले हैं। मेक श्योर कि आप इस वीडियो को पूरा देखें क्योंकि वीडियो आपके लिए फुल इन्फॉर्मेशन होने वाला है। तो बिना किसी देर के शुरू करते हैं इस वीडियो को। सबसे पहले यहाँ पे थोड़े से थ्योरिटिकल पोर्शन से कवर अप करते हैं। नॉर्मली अगर मैं बात करूँ इन ऑपरेटर्स के, जिनको आप ऐड, माइनस, मल्टीप्लाई, डिवाइड बोलते हैं, तो इनका यूज आपको पहले से क्लियर होगा। बट अगर मैं बात करूँ इनका जो स्क्रिप्ट नेम है वो क्या है, ये है एडिशन, इसका नेम क्या है सब्ट्रैक्शन, मल्टीप्लीकेशन, डिवीजन, और ये जो परसेंटेज वाला सिंबल आपको दिख रहा है इसको बोला जाता है मॉड्यूलस ऑपरेटर। अब ये मॉड्यूलस ऑपरेटर में थोड़ा सा आप कंफ्यूज हो होंगे। देखो जैसे मैं एक एग्जांपल दूं आपको डिवाइड का, मान लो कि हमें डिवाइड करना है चौबीस को, और चौबीस को डिवाइड करना है मुझे पाँच से, ठीक है। तो मैंने इसको पाँच से डिवाइड किया कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे अगर आप इसको डिवाइड करते हो तो क्या आएगा, फाइव फोर जा ट्वेंटी, और यहाँ पे हमारे पास बच गया क्या, फोर। तो बेसिकली जो फाइव है ये क्या है, डिविजर है, ये ट्वेंटी फोर ये होता है डिविडेंड, और ये होता है क्वोशेंट, और ये जो फोर बच गया है इसको बोलते हैं रिमाइंडर। तो अगर आपको ये रिमाइंडर निकालना है, कोई ऐसा प्रोग्राम आप क्रिएट कर रहे हो जिसमें आपको रिमाइंडर निकालना है एज आउटपुट, तो वहां पे आप इस मॉड्यूलस ऑपरेटर का यूज करेंगे। इसके बाद दो बहुत ही कॉमन ऑपरेटर्स होते हैं जो कि होता है इंक्रीमेंट ऑपरेटर और डिक्रीमेंट ऑपरेटर। और अगर आपने अभी तक एक भी लूप का कॉन्सेप्ट पढ़ा होगा किसी भी लैंग्वेज में, चाहे मैं बात करूँ सी लैंग्वेज हो गया या कोई और लैंग्वेज में आपने पढ़ा हो, तो इसका यूज आपने जरूर देखा होगा, इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट, क्योंकि लूप का जो कॉन्सेप्ट है उसको प्ले करने के लिए हमें वहां पे इंक्रीमेंट ऑपरेटर का यूज करना होता है। मान लो कि अगर मैं आपसे बोलूं आपको एक से सौ तक काउंटिंग लिखनी है, तो अब आप एक एक करके तो प्रिंट कराओगे नहीं। मान लो टेबल प्रिंट कराना है, फाइव का टेबल, टेन का टेबल, इलेवन का टेबल, उन सभी जगह पे इन ऑपरेटर का यूज होता है। जब भी हमें प्लस बेसिस पे बढ़ाना है तो वहां पे यूज करते हैं इंक्रीमेंट ऑपरेटर, और जब भी हमें डिक्रीमेंट ऑर्डर में डेटा को रिप्रेजेंट करना है तो वहां पे यूज होता है डिक्रीमेंट ऑपरेटर। इस वीडियो में अगर मैं बात करूं इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट ऑपरेटर का, तो इसका हम प्रैक्टिकल यूज नहीं देखने वाले। रीजन ये है कि इसका जो यूज है वो हम फॉर लूप के साथ समझेंगे या फिर दूसरे प्रैक्टिकल के साथ। बहुत ही सिंपल प्रैक्टिकल के साथ में इसका यूज समझना ना समझना एक बराबर है।
फिलहाल आप ये समझ लो कि अगर मैं बात करूं, यहाँ पे मैंने एक वैल्यू लिखी है जो कि है दस, तो दस का इंक्रीमेंट क्या होगा, दस का इंक्रीमेंट है इलेवन और दस का डिक्रीमेंट क्या होगा नाइन। तो यहाँ पे मैं बात करूं कि ये है हमारी वैल्यू और ये जो प्लस प्लस है ये किसको निकालेगा, इसको निकालेगा, और ये जो माइनस माइनस है ये किसको निकालेगा, इसको निकालेगा। सो I hope कि इंक्रीमेंट डिक्रीमेंट क्लियर हो गया होगा। इन पांचों का जो यूज है, जैसे मैं बात करूं एडिशन, माइनस, मल्टीप्लीकेशन और डिवीजन और मॉड्यूलस, इनका जो यूज है वो भी हम प्रैक्टिकली एक छोटे से एग्जाम्पल के साथ समझने वाले हैं। अभी आप ऑन स्क्रीन देख पा रहे हो कि मैंने एक लंबा चौड़ा यहाँ पे कोड किया हुआ है जिसके बिहाफ पे सब कुछ एग्जीक्यूट हो रहा है। तो हम इसे अच्छे से समझ सके इसके लिए क्या करना है कि मैं इस पूरे जो मैंने कोड किया है इस पूरे को मैं डिलीट करने वाला हूँ। तो यहाँ पे मैंने इसको डिलीट किया और यहाँ पे भी जो जो चीजें मैंने लिखी है मैं उनको भी डिलीट करने वाला हूँ। ऑन स्क्रीन आपके सामने सब कुछ मैंने डिलीट कर दिया, यहाँ पे आएंगे, रिलोड किया। अब यहाँ पे सबसे पहला टर्म ये है, क्योंकि हम इसका प्रैक्टिकल कर रहे हैं तो हम ये समझ लेते हैं कि हमें करना क्या है। तो मुझे यहाँ पे दो इनपुट लेने, जिसमें एक में लूंगा मैं फर्स्ट वैल्यू, दूसरे में लूंगा मैं सेकंड वैल्यू। तो मैंने यहाँ पे टाइप किया इनपुट टाइप इक्वल टेक्स्ट और प्लेस होल्डर की मदद से मैं एक इन्फॉर्मेशन प्रिंट करा देता हूँ, जहाँ पे मैंने लिखा फर्स्ट वैल्यू और दूसरा मैं यहाँ पे इनपुट ले लेता हूँ। मैंने क्या फिर से input type equal text, place holder में मैंने यहाँ पे शो कर दिया इक्वल सेकेंड वैल्यू, ठीक है, और हमने इसको क्लोज किया। कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे, रिलोड कर दिया। तो यहाँ पे हमारे पास दो इनपुट आ गए, एक इनपुट आ गया फर्स्ट वैल्यू के लिए और एक इनपुट आ गया सेकंड वैल्यू के लिए। अब मुझे जो सबसे पहला प्रैक्टिकल करना है वो क्या है, एडिशन का। तो मैं यहाँ पे एक बटन ले लेता हूँ और मैंने लिखा button type equal to button और मैं इसमें मैसेज दे देता हूँ एडिशन। तो हमने यहाँ पे लिखा एडिशन और हमने इस बटन को क्लोज किया। कंट्रोल एस करेंगे, यहाँ पे आएंगे, रिलोड कर देंगे, तो ये आ गया एडिशन। इस तरीके से काफी ज्यादा चिपक के आ रहा है, हमें इसमें गैप रखना है तो हम यहाँ पे बी आर कर देते हैं इस तरीके से। कंट्रोल एस करते हैं, यहाँ पे आते हैं, रिलोड कर देते हैं, तो थोड़ा सा गैप आ जाएगा। अभी एडिशन काम तो भी करेगा नहीं क्योंकि हमने इसके पीछे कोई भी कोडिंग की नहीं है। तो हम स्क्रिप्ट में आते हैं और मैं यहाँ पे एक फंक्शन ले लेता हूँ, ठीक है, फंक्शन और उसका नाम दे देता हूँ फंक्शन का जो रखा add, curly bracket on, curly bracket close. फिर आते हैं यहाँ पे javascript कोड में। यहाँ पे मैंने क्या लिखा कि ये जो पहली वैल्यू यूजर लिखेगा इसको मैं किसी एक वेरिएबल में स्टोर करा लेता हूँ। तो मैंने लिखा वेरिएबल ए, इसके अंदर मैंने बोला कि जो भी यूजर वैल्यू देगा document dot get element by I D, और आईडी के थ्रू मैं क्या करूंगा, इसके अंदर जो भी वैल्यू है उसको मैं इस ए के अंदर स्टोर कर दूंगा। तो यहाँ पे मुझे क्या करना है, इस इनपुट के अंदर एक आईडी देना है। तो मैंने यहाँ पे लिखा आईडी नम वन, कुछ भी दे सकते हो आप, आपके ऊपर है। तो मैंने यहाँ पे लिखा नम वन इस तरीके से। इसके बाद दोबारा इसे का डुप्लीकेट मैं कर देता हूँ, कंट्रोल डी किया, डुप्लीकेट हो जाएगा। ये वेरिएबल लिया बी और इसके अंदर मैंने यहाँ पे लिख दिया नम टू, हमने किया कंट्रोल एस, यहाँ पे आएंगे, रिलोड किया। अब यहाँ पे क्या है कि हमने एक वेरिएबल लिया ए जिसके अंदर पहले वाले जो इनपुट है उसकी वैल्यू रख दी, एक वेरिएबल लिया यहाँ पे हमने बी जिसके अंदर हमने सेकंड वैल्यू को स्टोर करा लिया।
अब मैं क्या करूंगा, एक वेरिएबल लूंगा सम का, और मैंने यहाँ पे क्या किया कि ए में जो वैल्यू है और जो बी में जो वैल्यू है उसको ऐड कर लिया, और उसके बाद मैं उस वैल्यू को प्रिंट करा दूंगा। तो मैंने यहाँ पे लिखा document dot get element by I D, और यहाँ पे एक I D लूंगा मैं जिसके थ्रू उस वैल्यू को यहाँ पे प्रिंट कर सकूं। I hope कि आपने पहले के ट्यूटोरियल्स देखे हो जिसकी वजह से आपको कोई भी कंफ्यूजन नहीं होगा यहाँ पे। तो मैंने यहाँ पे क्या लिखा, dot inner H T M L equal sum, और इस वाले सम को देखो यहाँ पे मैंने इंटरलिंक कर दिया। अब यहाँ पे मुझे एक I D चाहिए थी जो था नम वन, ये दे दिया मैंने यहाँ पे, और इसके लिए मैं I D दे देता हूँ यहाँ पे नम टू, इस वाले इनपुट के लिए कि इसको एक्सेस कर सके। तो हमने यहाँ पे लिखा नम टू, ये रहा, और इसके लिए मैं यहाँ पे ले लेता हूँ पी, एक पी ले लिया हमने, I D equal data. यहाँ पे मैं क्यों ले रहा हूँ पी, क्योंकि उसकी जगह पे हम इस आंसर को प्रिंट कर सके। तो यहाँ पे हमने लिखा डेटा इस तरीके से। अब कंट्रोल एस करते हैं, एक बार चेक करते हैं कि हमारा कोड एग्जीक्यूट हो रहा है या नहीं हो रहा है। अभी होगा नहीं होगा, अभी नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? क्योंकि ये जो बटन है एडिशन का, इस पे क्लिक करने पे ये फंक्शन कॉल हो, ऐसा तो हमने कुछ करा नहीं। तो मैं क्या करूंगा, यहाँ पे आऊंगा और मैंने बोला कि इस बटन पे जब भी कोई क्लिक करे तो ये जो ऐड वाला फंक्शन हमने बनाया है इसको कॉल करे। कंट्रोल एस किया, यहाँ पे आए और कर दिया रिलोड। हमने क्या यहाँ पे पैंतालीस किया, पैंसठ एडिशन पे क्लिक किया। अब जैसे मैं एडिशन पे क्लिक करता हूँ तो देखो वैल्यू को तो ये कॉल कर रहा है और वैल्यू को एक साथ ऐड भी कर लिया, लेकिन ऐसा इक्वेशन उसने ऐड नहीं किया। क्यों नहीं किया? यहाँ पे हमें इसको बताना पड़ेगा कि ये जो वैल्यू है पैंतालीस और पैंसठ ये दोनों इंटीजर वैल्यूज है। इसके लिए हमें यहाँ पे कोड लिखना पड़ेगा, एक कीवर्ड लिखना पड़ेगा जो कि है पार्स इंट। आपको ये लिखना है और इसके अंदर आपको आपका जो ये कोड है इसको अंदर में रख देना है। देखो मैं थोड़ा सा बड़ा करके शो कर देता हूँ आपको। यहाँ पे ये किया, सेम यही चीज हमें करना है यहाँ पे भी, पार्स इंट, और इसको ले लेना है इसके अंदर, ठीक है। अब इससे ये डिफाइन हो गया कि जो भी वैल्यू में हम कर रहे हैं वो क्या है, एक इंटीजर वैल्यू है, तो इक्वेशन इसमें पॉसिबल हो। देखो पैंतालीस पैंसठ एडिशन पे क्लिक किया, आंसर आ गया वन टेन। I hope कि ये टर्म आपको क्लियर हो गया होगा। बस जो हमें समझना था वो यहीं तक था। इसके बाद जो भी टर्म है बहुत ही ज्यादा ईजी है। देखो अब मैं क्या करने वाला हूँ कि मैं यहीं पे एक और बटन बना लेता हूँ सबट्रैक्ट का। तो मैंने यहाँ पे ये लिया और मैंने यहाँ पे कर दिया सबट्रैक्ट इस तरीके से, ठीक है। और यहाँ पे यहाँ पे मैं डाल देता हूँ कि ये दूसरा फंक्शन मैं बना रहा हूँ जिसका नाम मैंने रखा है सब। और मैं क्या करता हूँ, ये जो मैंने फंक्शन बनाया है यहाँ पे सिंपल, इसी फंक्शन को हम कर लेंगे कॉपी, दोबारा मेहनत तो हमें करनी नहीं है, तो हम करेंगे पेस्ट। और यहाँ पे इस फंक्शन का नाम चेंज कर देते हैं बस, क्योंकि हम इसको कॉल कर रहे हैं सबके नाम से ये। और यहाँ पे मैंने क्या डाल दिया, सबट्रैक्ट, कुछ भी डाल सकते हो आप यहाँ पे, चाहो तो वो भी रहने दो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और यहाँ पे हमने किया सब। तो बस इसके अंदर के हमने कुछ वैल्यूज को चेंज करा है। और अब आप यहाँ पे देखो, जब मैं इसे रिलोड करूंगा तो एक सबट्रैक्ट का बटन आ गया। मैं यहाँ पे लिखता हूँ टू हंड्रेड और मैंने लिखा वन हंड्रेड, एडिशन करूंगा तो थ्री हंड्रेड, सबट्रैक्ट किया तो वन हंड्रेड, या फिर कोई और वैल्यू डाल के देखते हैं। हमने डाला फोर फिफ्टी और मैं सबट्रैक्ट करता हूँ तो थ्री फिफ्टी। I hope कि टर्म क्लियर हो गया होगा। इसी तरीके से जो और भी इक्वेशंस है, जैसे कि मैं बात करूँ मल्टीप्लाई का हो गया, तो आपको इसी को कॉपी कर लेना है, यहाँ पे आना है और यहाँ पे हमने किया इसको पेस्ट। आप यहाँ पे सबट्रैक्ट की जगह क्या कर दो, मल्टीप्लाई कर दो।
इस तरीके से। और यहाँ पे मैं इस बार जो कीवर्ड है इसको ही चेंज कर देता हूँ। मैंने क्या यहाँ पे इक्वेशन ई क्यू डाल दिया मैंने, और मैंने क्या यहाँ पे ए मल्टीप्लाई बी, और यहाँ पे भी मैंने इसी को कॉल कर दिया, ठीक है, ई क्यू को। फिर मैं इसी को कॉपी कर लेता हूँ, यहाँ पे आता हूँ और मैंने किया पेस्ट, ठीक है। और यहाँ पे मैं इसका नाम क्या डाल देता हूँ, डिवाइड, इस तरीके से। और यहाँ पे मैं इस बार दे देता हूँ डिवाइड का सिंबल, जो कि अभी आपने देखा था। और फिर यहाँ पे ये सब कुछ तो ठीक है। फिर यहाँ पे आएंगे, इसको दोबारा पेस्ट कर देंगे और इस बार हम दे देंगे यहाँ पे रिमाइंडर, तो आर ई एम दे देता हूँ मैं कीवर्ड। और यहाँ पे हमने क्या किया, बस मॉड्यूलस का जो सिंबल है परसेंटेज वाला वो हम दे देंगे, इसके अलावा कुछ नहीं करना। अब यहाँ पे हमें बटन बना देने, control D control D control D. एक हमारा बटन यहाँ पे किसका है, मल्टीप्लाई का, हमने लिखा मल्टीप्लाई। एक बटन है हमारा यहाँ पे डिवाइड का, तो हमने यहाँ पे लिख दिया डिवाइड, इस तरीके से। जो फंक्शन नेम है, देखो जो फंक्शन नेम आपने रखा है उसी को हम कॉल कर रहे हैं। और यहाँ पे हमने बना दिया किस चीज का, रिमाइंडर का। इसके बाद यहाँ पे इसका चेंज कर देते हैं, हमने क्या यहाँ पे मल्टीप्लीकेशन करना है आपको, तो हमने यहाँ लिखा मल्टीप्लीकेशन, ठीक है। यहाँ पे आएंगे, हमने क्या नाम दे दिया यहाँ पे कि आपको डिवाइड करना है, तो हमने यहाँ डाल दिया डिवाइड। और यहाँ पे हमने नाम क्या डाल दिया, रिमाइंडर, तो हमने ये लिखा रिमाइंडर। कंट्रोल एस करेंगे और यहाँ पे आके इसको रिलोड करेंगे। अभी आ गया सारे टर्म। यहाँ पे हमने लिखा फर्स्ट वैल्यू हमने डाल दिया फाइव हंड्रेड, यहाँ डाल दिया वन हंड्रेड। एडिशन किया तो देखो एडिशन सिक्स हंड्रेड हुआ, सब्ट्रैक्ट करेंगे तो फोर हंड्रेड, मल्टीप्लीकेशन किया फिफ्टी थाउजेंड, डिवाइड किया तो हंड्रेड फाइव से फाइव हंड्रेड को डिवाइड करेगा तो फाइव, और रिमाइंडर पे क्लिक किया तो जीरो। अब देखो अगर मैंने यहाँ लिखा ट्वेंटी फोर और मैं यहाँ पे लिखता हूँ फाइव और मैं करता हूँ रिमाइंडर, तो क्या आया रिमाइंडर फोर आ गया। तो बहुत ही सिंपल टर्म है, आप इसको देखो। ये रहा हमारा फॉर्म वाला पोर्शन, जो एच टी एम एल पोर्शन है वो हमने यहाँ लिखा हुआ है, और ये हमारा स्क्रिप्ट पोर्शन। मैं इसको थोड़ा सा यहाँ छोटा कर देता हूँ। देखो सिंपल करना क्या है कि एक फंक्शन आपको क्रिएट करना, उसके बाद उसी को कॉपी पेस्ट किया हमने और उसके अंदर के इक्वेशन को चेंज किया, उसके अलावा कोई अलग चीज हमने नहीं करी है बाकी के फंक्शंस में। सो I hope कि ये जो ऑपरेटर था arithmetic operator, उससे रिलेटेड जो कॉन्सेप्ट है वो आपको क्लियर हो गया हो, और प्रैक्टिकली आप इसका कैसे यूज कर सकते हो अगर आपको किसी को समझाना है या फिर खुद की प्रैक्टिस करनी है तो आप इस तरीके से इसकी प्रैक्टिस कर सकते हो। आशा करता हूँ दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया होगा। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, साथ ही कमेंट करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.